Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज हम बात करेंगे Cardano ADA की। क्या चीजें निकल कर आई फ्रॉम Cardano समिट। दो ऐसी डेवलपमेंट्स निकल कर आई हैं, दो ऐसी चीजें निकल कर आई हैं जिसके बाद बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो लोग पूछना चाहते हैं फ्रॉम charles hoskinson कि इनकी जरूरत क्या थी। बट उसी के साथ साथ जो charles hoskinson ने बोला regarding the road map of Cardano ADA वो भी बहुत इंटरेस्टिंग था। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। आज की डेट में जहां पे बेयरिश मार्केट चल रही है, बहुत सारे ऐसे क्रिप्टोज हैं, बहुत सारे ऐसे टोकन्स हैं जो बात करते हैं डेवलपमेंट्स की, एंड वही क्रिप्टोज हमारे पास होने चाहिए। अगर जो हमारा इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है उनमें कौन सा crypto क्या कर रहा है अगर वो आपको पता है तो you are updated in the market. And आगे जाके जहां पे हम बुल मार्केट की वेट कर रहे हैं, वो crypto जिन्होंने इस बेयर मार्केट में अच्छी खासी डेवलपमेंट करी है, अच्छा खासा काम करा है, वो आगे जाके अच्छे खासे रिटर्न्स हम लोगों को दे सकते हैं। हम सबको पता है अभी हुआ था Cardano समिट, क्या उसमें चीजें निकल कर आई है वो भी बात करते हैं। पहले चलते हैं कॉइन को ऐप में मार्केट का हाल देख लेते हैं, देख लेते हैं Cardano ने अभी तक क्या करा है एंड आगे जाके क्या क्या चीजें एक्सपेक्टेड है फ्रॉम Cardano ADA। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन जी को ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is down 2.3%, BTC is down 2.3%, ETH is down 3.5%, at number 8 is sitting Cardano. Price जो उसका है वो है twenty four rupees seventy five पैसा इंडियन रुपीज 1.5% डाउन है। Cardano की अगर हम बात करें तो काफी फॉल यहाँ पे हमें देखने को मिला है from its all time high, it is almost down 89%। 225 का इसका ऑल टाइम हाई था which happened on second of September 21। 446 days चले गए वहां से अभी तक। जहां पे बेरिश मार्केट है, yes price of Cardano has come down, it has not perform the way we wanted it to perform, but उसी के साथ साथ अगर हम बात करें डेवलपमेंट्स की, उसी के साथ साथ अगर हम बात करें charles hoskinson की, वो बहुत मोटिवेटेड रहते हैं रिगार्डिंग Cardano. वो हमेशा देख रहे होते हैं क्या चीजें हैं जो हम अगली बनाएं in Cardano ADA which will help the community, which will help the token grow in future. And वही चीज आज की डेट में भी नजर आई। जहां पे ये समिट हुआ वहां पे बहुत सारी ऐसी चीजें निकल के सामने आई which looks very interesting, but कितनी प्रॉमिसिंग है वो खाली टाइम बताएगा। जब आगे हम पहुंचेंगे, सारी चीजें जब रिलीज हो जाएगी तभी पता चलेगा कि वो कितनी एक्चुअली में इंप्लीमेंट हो रही है। तो जो सबसे पहली चीज यहाँ पे निकल कर आई वो साइड में आप पढ़ सकते हो, Cardano stable coin DJED to go live in January 23। Cardano जो है अपना एक STABLECOIN मार्केट में ला रहा है एंड उसका नाम रख रहा है DJED, जो कि मार्केट में लाइव होगा इन जनवरी। अब इसके पीछे बहुत सारी चीजें हुई थी, बट क्या इसमें क्वेश्चंस लोग पूछ रहे हैं उसके बारे में भी आप लोगों से बात करेंगे। यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, the CEO and co founder of COTI Network, a long term partner of Cardano ADA ecosystem, share the details of DJED stable coin release and the next milestone in its progress. अब जो सबसे पहला क्वेश्चन रेज हो रहा है on this stable coin is this model could theoretically collapse if ADA were to experience major downside volatility, causing circulating DJED tokens to no longer be fully backed. As such, the smart contract will also include a reserve currency Shen to cover ADA's price fluctuation.
Ensure price stability and a guarantee a collateralization rate of 400 to 800%. And जो रेज हो रहे हैं क्वेश्चन उनके बारे में अभी डिटेल्स एक्चुअली में सामने नहीं आई है। अभी खाली अनाउंसमेंट हुई है कि ये STABLECOIN जो है वो January 23 में लॉन्च होगा। And there are many question attach to this news. DJED की क्या यूटिलिटी होगी, कैसे फुल्ली बैक्ड होगा, होगा नहीं होगा, क्योंकि STABLECOIN की अगर हम की डेट में हम बात करें तो यूएसडीटी भी दो बार डी पैग हुआ है। ये बहुत सारे लोग आज की डेट में जहां पे डरे पड़े हैं मार्केट में, जिन्होंने अपने फंड्स रख रखे हैं STABLECOIN to purchase the cryptos. अगर मार्केट और नीचे आती है, वहीं पे एक और STABLECOIN जो मार्केट में आ रहा है, क्या उसको हम फुली रिलाई कर सकते हैं उसमें कि नहीं कर सकते? बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जिसके आंसर आने अभी बाकी है। बट उसी के साथ साथ 40 plus projects ready to integrate new STABLECOIN, ये चीज भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव दिखाई देती है। Immediately after the mainnet release, the STABLECOIN will be integrated into 40 plus decentralized exchanges, DeFi protocol, on-chain lending, oblique collateralization tools and so on. So ये काफी चीजें हैं जो कहीं ना कहीं देखने में इंटरेस्टिंग तो लगती है, बट एक्चुअली में इसका फाइनल रिजल्ट क्या होगा वो एक क्वेश्चन है जिसका आंसर हम लोग सब जानना चाहते हैं। The stable coins inaugural release will boast Vasil hard fork compatibility and the upgrade to Oracle which support 6 external sources. And यहाँ पे कहीं ना कहीं अभी हम लोग इसमें ज्यादा कमेंट नहीं करेंगे because ये अनाउंसमेंट अभी हुई है, क्या इसमें चीजें निकल कर आती है, कब तक ये पैग रहता है, डी पैग होगा तो क्या-क्या चीजें यहाँ पे खत्म हो सकती है, क्या-क्या चीजें खराब हो सकती है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है। People are actually not looking for a STABLECOIN. आज की डेट में लोग यूएसडीटी एंड बीयूएसडी में अपने फंड्स रख रहे हैं, उसके अलावा ज्यादा STABLECOIN यहाँ पे यूज नहीं करते हैं लोग who are into crypto market. But इसी के साथ एक और अनाउंसमेंट आई थी एंड जो सेकंड अनाउंसमेंट है वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। एंड क्या वो अनाउंसमेंट है वो आप साइड में पढ़ सकते हो। Cardano just introduce Dust token, here is what is known. And Cardano ADA ने यहाँ पे एक SideChain जो है वो रिलीज करने की बात कर रहे हैं एंड एक टोकन रिलीज करने की बात कर रहे हैं। जो SideChain है उसका नाम है MIDNIGHT एंड जो टोकन है उसका नाम है DUST. अब इनकी रिक्वायरमेंट क्या थी इस टाइम में, that is a question which everybody is asking, but यहाँ पे ज्यादा डिटेल जो है वो सामने नहीं आई है अभी तक। Cardano recently unveiled Midnight, a zero knowledge data protection based side chain and its upcoming token Dust. अब यहाँ पे लोगों ने क्वेश्चन भी पूछने स्टार्ट कर दिया अभी से, does Dust devalue ADA? Serious question, I am trying to understand why another coin. And यही क्वेश्चन बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं आज की डेट में। अब इसका आंसर जो है ADA वेल ने बहुत क्लियरली यहाँ पे दिया है, no it won't devalue ADA, it's different chain and its native token will have to gain its own relevance like any other. The max supply and emission schedule of ADA remains unchanged and Dust will never give you an seat at the table of Cardano consensus, earning etcetera. And ये चीजें थोड़ी बहुत क्लियर हुई है, but the majority of the questions are wherein we are looking कि Cardano में नेक्स्ट क्या होगा, Cardano का आगे का रोड मैप क्या होगा। ठीक है, आप लोगों ने एक STABLECOIN रिलीज करने की बात करी है इन January 23, उसी के साथ साथ आप एक SideChain भी ला रहे हो by the name of MIDNIGHT, एक टोकन और रिलीज कर रहे हो by the name of DUST.
इन सब की रिक्वायरमेंट्स क्या है, क्या पूरा इकोसिस्टम बन रहा है, क्या चीजें उसमें होंगी, क्या कैसे रोड मैप जो है वो आगे की तरफ बढ़ेगा ऑफ Cardano, कैसे हम लोग देखेंगे प्राइस जंप ऑफ Cardano, क्या ये हेल्प करेगा उन चीजों में। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आज की डेट में Cardano इन्वेस्टर जो है वो पूछना चाहेगा फ्रॉम charles hoskinson. बट इसके साथ साथ एक और चीज बहुत इंटरेस्टिंग हुई थी इन दी समिट एंड जिसके बारे में charles hoskinson ने बहुत क्लियरली बताया था कि nobody smarter than everyone. And इसी के साथ साथ एक और अनाउंसमेंट करी थी charles hoskinson ने समिट में, जहां पे उन्होंने बोला था कि the road map of Cardano will be decided by the people. तो साइड में आप वो ट्वीट पढ़ सकते हो जहां पे लिखा है input endorsers would make Cardano the fastest and highest throughput blockchain on the market, but it is decentralized Cardano community that will debate and decide this road map since no one is smarter than everyone. अब ये जो वीडियो है charles hoskinson का, द सेम चीज उन्होंने बोली है अपनी इस वीडियो में। ये वीडियो हम लोग आपसे शेयर कर लेंगे इन दी टेलीग्राम चैनल। यहाँ पे charles hoskinson ने बड़े क्लियरली बोला है कि people will have to decide because it is a decentralised community. वो कम्युनिटी जो है वो डिसाइड करेगी the road map of Cardano. They will decide where are we going, where are we heading. हमें पता है जहां पे ईथ मर्ज की बात हुई थी, मैनी पीपल रेस क्वेश्चन कि ये डिसेंट्रलाइज सेंट्रलाइज है कि डिसेंट्रलाइज है, क्योंकि जो स्टेप लिए जा रहे हैं वो लिए जा रहे हैं फ्रॉम विटालिक बुटेरिन। यहाँ पे charles hoskinson ने ओपन फोरम में ये बोल दिया कि people will have to decide the road map, people will be deciding and that nobody is smarter than everyone. तो सब लोगों से बात करके कहीं ना कहीं रोड मैप जो है वो डिसाइड होगा ऑफ Cardano. एंड ये बहुत बड़ी बात है coming from Charles Hoskinson. Charles Hoskinson हम सबको पता है, he works on the development, he works on the future of Cardano ADA. And Cardano ADA कहीं ना कहीं तब तक सेफ है जब तक charles hoskinson इसके साथ जुड़े हुए हैं। charles hoskinson की अगर हम बात करें, Cardano की अगर हम बात करें, तो बहुत सारी डेवलपमेंट्स हमने पास्ट में भी देखी है। Now coming on to the price of Cardano. Price of Cardano currently does not justify the developments which are happening in Cardano, ये हम सब लोग जानते हैं। प्राइस Cardano का काफी नीचे आया, 89% डाउन है from its all time high. But does that mean कि Cardano जो है वो खत्म हो गया? डज that mean कि Cardano में अब कुछ नहीं रहा? Cardano is still in the top 10 cryptocurrency of the world. ये चीज हम लोगों ने ध्यान में रखनी है। यस, प्राइस इंपैक्ट जो है वो काफी बुरा पड़ा है इन Cardano, बट उसी के साथ साथ when we talk about the future, when we talk about the bull rally, हमेशा हमने ये चीज देखनी है कि जो भी crypto जिसमें हम इन्वेस्टेड है उसमें क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं अभी तक, क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, फ्यूचरिस्टिक क्या उसके गोल्स हैं, क्या उसका रोड मैप कहता है। ये चीजें अगर हम लोग मॉनिटर करते रहेंगे तो कहीं ना कहीं वी आर सेफ, हमारी इन्वेस्टमेंट सेफ रहेगी, हम लोग आगे जाके काफी अच्छा प्रॉफिट निकालेंगे। So what do you think about these two announcement जो हुई है from Cardano? What do you think about these two announcement जो हुई है from Charles Hoskinson? Do you think कोई STABLECOIN की जरूरत थी Cardano को? क्या इकोसिस्टम में वो काम करेगा? अपनी अजम्पशन एंड स्पेकुलेशन आप नीचे बता सकते हो। उसी के साथ साथ एक SideChain, एक ब्लॉकचेन MIDNIGHT के नाम से लाना एंड एक और टोकन रिलीज करना by the name of Dust, क्या उसकी रिक्वायरमेंट थी? अभी तक बहुत सारी चीजें हैं जो अनआंसर्ड है, बट स्लोली एंड ग्रेजुअली हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि इसके बारे में भी क्लैरिटी जो charles hoskinson है वो देंगे जरूर। एएमए सेशन जब वो करते हैं अपने ट्विटर हैंडल में, वो हम फॉलो करते हैं एंड वहां पे अगर कोई अपडेट्स आती है will be telling you the updates about them.
With that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay bye.